Hi friends, welcome back to my kitchen, Rachna's kitchen. आज मैं आप सबके साथ एक पंजाब की स्पेशल डेलिकेसी जिसका नाम है dal makhani, उसकी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। जो dal makhani मैं बना रही हूँ उसमें थोड़े से मैंने अपने ट्विस्ट एंड टर्न्स दिए हुए हैं और वो बिल्कुल ढाबा स्टाइल हम बनाएंगे। आइए देखिए कैसे बनाएंगे dhaba style dal makhani.
Dal makhani के लिए सबसे पहले मैंने ली है दो कटोरी भर के उड़द दाल, ये साबुत उड़द दाल है। और उसके बाद मैंने लिया है आधा कटोरी चना दाल, फिर एक कटोरी भर के राजमा। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से धो लेंगे और सात से आठ घंटे के लिए पानी में हम भिगो के रख देंगे। अब मैंने दो टमाटर लिए हैं और एक लहसुन की पूरी गड्डी और एक हरी मिर्च। इन सभी चीज़ों को मैं गैस पे इसको जला लूँगी, थोड़ा सा इसको रोस्ट कर लेंगे क्योंकि इससे ना थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर आता है जो कि बहुत ही अच्छा लगता है दाल में। आप देख सकते हैं हमारी जो टमाटर हैं और लहसुन, हरी मिर्च सभी अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं गैस की आंच पे। आठ घंटे हो चुके हैं फ्रेंड्स और दाल भी अच्छे से फूल गई है, राजमा भी फूल गया है। मैंने आठ सात आठ पानी से इसको धो लिया था अच्छे से और अब मैं एक कुकर में इस सारी दाल को डालूंगी। अब इसमें मैं डालूंगी हरी मिर्च जो हमने रोस्ट की थी, मैंने उसको बारीक बारीक काट लिया है। फिर इसमें ऐड किया है दस से ग्यारह कलियां जो हमने रोस्ट किया हुआ था लहसुन, उसका वो भी हमने बारीक बारीक काट के रखा था। फिर इसमें मैं डाल रही हूँ ग्रेटेड अदरक, ये एकदम फ्रेश ग्रेट किया था मैंने। और फिर इसमें जाएगी एक गड्डी प्याज की। ये सभी चीज़ें हम जो है एकदम फ्रेश करके रखेंगे, कोई पेस्ट हम पुराना यूज़ नहीं कर रहे, तभी दाल का जो फ्लेवर है वो इन्हेंस होता है। फिर इसमें जाएंगे सारे खड़े मसाले, तेज़पत्ता है, हरी इलायची है और लौंग, काली मिर्च, ये सभी चीज़ों को, कार्डमम स्टिक, हम सब चीज़ों को डाल देंगे। और फिर एक लीटर जितना पानी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। फिर इसमें सीजनिंग ऐड करूँगी, दो चम्मच जितना नमक अभी डाल रही हूँ, दाल के हिसाब से तो थोड़ा कम ही रखा है, फिर बाद में इसे एडजस्ट कर लेंगे। ये दाल पकने में टाइम लेती है फ्रेंड्स, तो इसको आठ से दस सीटी आपको शुरुआत में ही लगानी पड़ेगी। दस सीटियाँ हो चुकी हैं और अब मैं देखती हूँ कि दाल की क्या कंडीशन है।
और जो कंडीशन मुझे लग रही है उस हिसाब से मुझे नहीं लग रहा कि दाल अभी अच्छे से पकी है। आप राजमा देख सकते हैं थोड़ा सा अधकच्चा ही है, तो इसमें थोड़ा पानी और ऐड करके फिर हम चार पाँच सीटी दे देंगे और फिर दो एक मिनट के लिए गैस को स्लो करके पकने देंगे दाल को। सात आठ विसल मैंने और ले ली हैं और अब हम देखते हैं कि क्या हमारी दाल की सिचुएशन है। और शक्ल से तो लग रहा है कि दाल अच्छे से पक चुकी है, एटलीस्ट विसल हो चुकी है, अच्छे से लग गई है। अब जो टमाटर मैंने रोस्ट किए थे पहले उनको मैंने बारीक काट लिया था और अब वो टमाटर मैं इसमें ऐड कर दूंगी सारे। अब देखिए पेशेंस आपको रखना पड़ेगा क्योंकि ये जो दाल होती है वो बहुत ही धीमी आंच पे पकती है। पुराने ज़माने में तो ये चूल्हे पे बना करती थी, अब तो हम गैस पे या इंडक्शन सब पे बनाते हैं। तो स्लो स्लो इसको हम टमाटर के साथ पकने देंगे जब तक कि टमाटर पूरी तरह से डिज़ोल्व नहीं हो जाते, और एकदम धीमी आंच इसकी रखेंगे। जब तक दाल में टमाटर पक चुके हैं थोड़े बहुत, अभी भी खैर कसर तो बाकी है, आ, तो इसमें मैं और इंग्रेडिएंट्स डालती हूँ। जैसे कि ये एक कप मैंने दूध लिया है वो मैं ऐड करूँगी, पर अभी मैं सिर्फ आधा कप ऐड कर रही हूँ, पूरा एक कप नहीं डालेंगे। और फिर उसके बाद हम डालेंगे ये दही है, दो बड़े चम्मच जितना मैंने दही ऐड किया है, ये फ्रेश दही है। फिर ये घर की मलाई जो होती है वो है, और ये भी एक से सवा चम्मच जितनी बड़ी चम्मच है मलाई की। और फिर इसमें मैं डालूँगी क्रीम, और वो क्रीम भी हम एक चम्मच जितनी ऐड कर देंगे। ये सभी चीज़ों को इसी टाइम पे हम ऐड कर देंगे और फिर धीमी धीमी आंच पे इसको पकते रहने देंगे और हल्के हल्के हाथ से इसे चलाते भी रहेंगे। ध्यान रखना है कि गैस पे रख कर आप भूल ना जाएं क्योंकि ये जल्दी से लग भी जाती है नीचे, उसको आपको स्टर करते रहना है। बीस पच्चीस मिनट हो चुके हैं और हमारी जो दाल है उसका कलर भी चेंज हो गया है। इस टाइम पे मैं एक बड़ा चम्मच भर के बटर का ऐड करूँगी, बटर के बिना तो दाल बनती नहीं है। फिर एक चम्मच मैंने गरम मसाला ऐड किया है और उसके बाद हम डालेंगे एक छोटा चम्मच चीनी का, ये सिर्फ टेस्ट को बैलेंस करने के लिए। और जो आधा कप दूध हमारा बचा हुआ था वो भी मैं इस टाइम पे ऐड कर दूँगी। और इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से हम फिर से पकने देंगे, स्टर करते जाएंगे और धीमी आंच पे से हम पकने देंगे। दाल काफ़ी अच्छी निखर के आ गई है, गुलाबी सी हो गई है। और इस टाइम पे जो इसका सबसे यमी इंग्रेडिएंट है वो है घी, देसी घी। वो थोड़ा हम ज़्यादा डालेंगे, थोड़ा प्यार से डालेंगे, और क्योंकि dal makhani में घी बटर ये बहुत ही ज़रूरी इंग्रेडिएंट्स होते हैं, इसी से टेस्ट इन्हांस होता है। और फिर इसे हल्के हल्के पकने देंगे। मतलब टोटल ओवरऑल पकते पकते इस दाल को एक घंटा हो चुका है और आप देख सकते हैं हमारी दाल तैयार है। आइए अब मैं तड़के की तैयारी करती हूँ।
अब एक छोटे पैन में मैंने घी डाला और गैस ऑन कर दिया। गैस को स्लो ही रखेंगे क्योंकि घी बहुत जल्दी जल जाता है। और फिर इसमें डालेंगे हम हींग, चुटकी भर हींग डालेंगे क्योंकि ये जो दाल है और राजमा ये काफ़ी गैस करता है, पेट को भारी होती है ये चीज़ें, इसलिए हींग बहुत इम्पॉर्टेंट है। फिर दो लाल मिर्च, फिर इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। वो क्वांटिटी थोड़ा आप एडजस्ट कर लीजिएगा। थोड़ी सी मैंने इसमें कश्मीरी डाली है, थोड़ी सी मैंने इसमें देसी डाल डाली है। रंग भी आएगा और स्वाद भी आ जाएगा। और हमारा तड़का रेडी है। अब जो तड़का हमने तैयार किया था वो दाल पे अच्छे से दिल खोल के स्प्रिंकल कर देंगे, डाल देंगे। और गार्निशिंग के लिए मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया यूज़ किया है और जो हमारी क्रीम थी उससे दाल को और खूबसूरत बनाएंगे और इंजॉय करेंगे।
तो फ्रेंड्स, हमारी dhaba style dal makhani ready है। I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो और आप dal makhani ज़रूर बनाएं और खाएं खिलाएं। Thank you for watching, bye.